क्या कहता है सर क्वेश्चन में? क्वेश्चन में कहता है प्रकाश एंटरप्राइजेस लिमिटेड इशू, और इसने इशू किए कितने के सर? 10 लाख के 10% debenture, यानी 10% debenture, और ये है रुपीस 10 लाख के इशू किए। कब इशू किए सर? 2010 में, एक एक 2010। डेट आगे पीछे हो सकता है क्योंकि अगले चैप्टर से सारा सेम डेट मिलना चालू हो जाएगा। These were to be redeem 31 दिसंबर 2012, और इसको रिडीम करना है 31 12 2012। तो बताओ 10 से 12 में कितने साल हो गए? 10 11 12, यानी हमें अकाउंटिंग करनी पड़ेगी इसकी 3 साल की। समझे क्या करनी पड़ेगी हमें? 3 साल की। For this purpose the company established a sinking fund. Company ने इसके लिए एक तो sinking fund बनाया, जिसका दूसरा नाम किसी को याद है? डीआरआर बनाया। आगे कहता है investment were expected to earn 5% per annum, और जो भी हम इन्वेस्टमेंट करेंगे उस पे हमें ब्याज मिलेगा 5% का। Sinking fund table शो आपका इतने इन्वेस्टमेंट, यानी ये ईएमआई बता रहा है कितना करोगे इन्वेस्टमेंट एनुअली 5% एक रुपए के हिसाब से। तो यानी सर आप हर बार जो सरप्लस से डालोगे, यानी मैं आपको सिंपल लैंग्वेज में बोल दूं कि जो हमें अपने प्रॉफिट में से एक ईएमआई टाइप का निकालना है, that is वो कितना होगा 10 लाख इनटू में 0.37317 17208, यानी 317 208, यानी 3,17,208 रुपए निकालेंगे और sinking fund में डालेंगे। फिर यही पैसा क्या करेंगे हम, इन्वेस्ट भी करेंगे, ठीक है ना। आगे कहता है 31 दिसंबर 2012, अब ध्यान देना ये क्या कह रहा है, 31 दिसंबर 2012 यानी इस डेट पे, यानी कहता है एंड में एंड में बैंक बैलेंस है कंपनी के पास चार बीस, चार बीस का क्या है कंपनी के पास? तो अब सोचो उन्होंने बैंक बैलेंस आपको स्टार्टिंग का नहीं दिया, एंड का दिया, तो इसका मतलब सारा ट्रांजैक्शन तो बैंक में खुद ही कर चुके होंगे। तो हमें सिर्फ और सिर्फ कब का बैंक अकाउंट बनाना पड़ेगा, सिर्फ एक साल का बनाना पड़ेगा, that is इकतीस बारह दो हजार बारह का हमें सिर्फ बैंक अकाउंट एक साल का तैयार करके देना है। आगे कहता है before the receipt of interest, और ये जो बैंक में बैलेंस है इसमें से इंटरेस्ट वगैरह कुछ अभी नहीं हुआ, आपको लिखना है इन्वेस्टमेंट ऑन that date, यानी उस साल में जो भी इन्वेस्टमेंट मिला, और इन्वेस्टमेंट भी बेच दिया इसी डेट पे, क्या करा, इन्वेस्टमेंट भी बेच दिया इसी डेट पे, इन्वेस्टमेंट को कर दिया सोल्ड। कितने का बेचा इन्वेस्टमेंट, छह लाख छप्पन हजार का इन्वेस्टमेंट भी बेच दिया। इंटरेस्ट ऑन पेबल एनुअली, ठीक है sir. Calculate the interest nearest of rupee, जो इंटरेस्ट कैलकुलेट करोगे, अगर आपका दो सौ दस रुपए पचास पैसे हुआ तो आप दो सौ दस मानो या दो सौ ग्यारह, यानी रुपीस के मल्टीपल में इंटरेस्ट को लेके चलना है। रुपी का मतलब calculate interest investment are made multiple of hundred, इसका मतलब अगर आपका पहला इन्वेस्टमेंट बना कितना, तीन सत्रह दो सौ आठ, तो दो सौ आठ इन्वेस्टमेंट नहीं करोगे, सौ के मल्टीप्लिकेशन में करोगे। तो अगर मैं देखूं तो तीन सत्रह सिर्फ मैं दो सौ ही इन्वेस्टमेंट करूंगा, और वही अगर दो सौ अस्सी होता तो मैं तीन सौ इन्वेस्टमेंट करता, समझ रहे हो। तो इसको बोलते हैं हंड्रेड के मल्टीपल में, ठीक है ना। इस तरीके से इंटरेस्ट को बोला रुपी के मल्टीपल में और इंटरेस्ट को बोला हंड्रेड के मल्टीपल में। Ignore tax on debenture interest, हम इग्नोर कर देंगे। क्या क्या बनाना है, टेन परसेंट debenture अकाउंट एक, sinking fund account दो, sinking fund investment account तीन, बैंक अकाउंट चार, in the books of company also complete the journal entry, और जर्नल एंट्री भी करना है। यानी सर कितने अकाउंट बोल दिया, एक बोल दिया debenture अकाउंट, एक बोल दिया आपका sinking fund account, एक बोल दिया sinking fund investment account, एक बोल दिया आपको, ये चार ही अकाउंट बनाने हैं। जबकि इस क्वेश्चंस में आप देखोगे तो इससे ज्यादा अकाउंट बना रखा है, वो अपनी मर्जी से, आपको नहीं बनाना एग्जाम के अंदर, ठीक है ना, वो आपको अपनी मर्जी से। बाकी जो बुक के अंदर आपके सॉल्यूशन गिवन है, जो बुक के अंदर, क्योंकि बच्चे क्या करते हैं बुक से टैली करते हैं, तो मैं आपको उसके अकॉर्डिंग भी बता दूंगा कि उसके अंदर क्या करा हुआ है और क्या करना है, ठीक है ना, वो मैं पूरा ही कर दूंगा, आपको चिंता करने की कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिए सर, क्वेश्चन क्या समझ में आ गया आप सबको? क्या क्वेश्चन की कहानी समझ में आई? तो हम स्टार्ट करें इस क्वेश्चन को।
तो आप देखोगे बिल्कुल सिमिलर उसी के जैसे यहाँ पे कुछ एक छोटे छोटे से पॉइंट आ गए हैं। मैं क्वेश्चन को स्मॉल कर देता हूँ, जस्ट एक साथ में क्वेश्चन है, कोई बच्चा देखे तो उसे थोड़ा बहुत देख पाए। बाकी मैं यहाँ पे सारा फटाफट से चार अकाउंट बनाना तैयार करता हूँ। और कितने सालों का बनेगा? तीन सालों का। तो फटाफट से चार अकाउंट बना लेते हैं। एक साल, तीन साल तो इसमें हो जाएगा। एक डेट की जरूरत पड़ती है इसमें, सबसे पहले date, particular amount, date, particular amount, नाम बाद में लिख लेंगे। चलिए ये रहा दूसरा अकाउंट, ये रहा तीसरा अकाउंट, तीन अकाउंट हो गए ना। और चौथा अकाउंट हम पीछे बना लेंगे, ठीक है, वो सिंपल सा, वो वैसे भी आखिरी में बनेगा, जो चौथा अकाउंट है एंड में बनेगा। किस पे? आईओएस कौन से वाले पे? क्योंकि मैं तो ले रहा हूं यहाँ पे, मैंने दोनों पे लगा रखा है क्लास, तो ये इस पे भी स्टूडेंट है। अरे बड़े परेशानी हो, उसे बोलते वेबसाइट पे देख लो अभी आप, ठीक है ना। वेबसाइट पे आज मैनेज करो, आज आज की दिक्कत है, फिर से कल सारा अपडेट कर देंगे, ठीक है। चलिए तीन अकाउंट बना दिए सर। चलें सर, चलिए कुछ बच्चे कह रहे हैं सर ज्वाइन नहीं हो पा रहे। एक कल में या आज में अपडेट आएगा तो आप सभी बच्चों को मैं कहना चाहूंगा जरूर से अपडेट कर लीजिएगा अपने एप्लीकेशन को बस। चलिए सर, इतनी जगह है तो बड़ा ही कर दो सर क्वेश्चन को, क्यों छोटा कर रखा है सर। इसके आगे कौन कौन सा अकाउंट लिखें?
मैं थोड़ा अकाउंट्स का नाम आगे पीछे कर दूं, नहीं तो छोड़ो, अकाउंट्स का नाम आगे पीछे करेंगे तो कंफ्यूजन हो जाएगी आपको। इस अकाउंट का नाम क्या दे, कर लेंगे। सबसे पहले कितने परसेंट debenture है सर? टेन परसेंट। इस अकाउंट का नाम है टेन परसेंट debenture अकाउंट। इस अकाउंट का नाम है, थोड़ा शॉर्ट में लिख देता हूं, sinking fund account. इस अकाउंट का नाम है sinking fund investment. Sir एक और अकाउंट बनाना है, बना लेते हैं, एक और अकाउंट बना लेते हैं अगले पेज पे। चलिए जब भी करेंगे ये बैंक अकाउंट रहेगा हमारा, तब कर लेंगे, ठीक है। आ जाइए, सबसे पहले हमने जनवरी फर्स्ट को, एक जनवरी, एक एक दो हजार दस, मैं अपने अकॉर्डिंग चल रहा हूं, आपके पास डेट अलग हो सकता है, आप अपने अकॉर्डिंग लिख सकते हैं उसको। बाय बैंक से debenture और debenture अकाउंट में कितने का सर? दस लाख का। इसके टोटल की हम बात कर लेते हैं। और इसी साल फिर हमने साल के एंड में इकतीस बारह दस में बाय सरप्लस कह लो, या कई बार हम स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस भी लिख सकते हैं, ठीक है, ध्यान रखिएगा, सरप्लस भी लिख सकते हैं और स्टेटमेंट, मैंने surplus statement profit and loss लिख दिया, या सरप्लस लिख दें, सरप्लस लिख देते हैं। चलो ये आया था तीन लाख दो सौ आठ, ठीक है। अब इन्वेस्टमेंट की बात करें, इन्वेस्टमेंट भी इकतीस को हो जाएगा, इकतीस बारह को। टू इन्वेस्टमेंट जब भी करोगे किससे करोगे सर? टू बैंक से। लेकिन इन्वेस्टमेंट करने की कंडीशन यही थी कि आपको हंड्रेड के मल्टीपल में करना है, that's why यहाँ पे तीन लाख सत्रह हजार दो सौ आठ के बजाय आपको दो सौ करना होगा, ठीक है। एक साल पूरा कंप्लीट हो गया तो मैं एक साल कंप्लीट करके बंद कर देता हूं। जर्नल एंट्री मैं आपको समझा दूंगा, करना आपको है इसका, ठीक है ना। बैलेंस सीडी ये आ गया इकतीस बारह और एक तारीख को ग्यारह बाय बैलेंस बीडी ये तीन सत्रह और to balance to balance CD कब? इकतीस बारह दस को। Three one seven two zero eight. अब एक तारीख को एक एक ग्यारह को by balance balance BD three one seven. ठीक है, अब बैंक इन्वेस्टमेंट अकाउंट को भी कर देते हैं। पहले साल में किसी बच्चे को डाउट हो तो बता देना। थ्री वन सेवन पहले साल में किसी बच्चे को डाउट हो तो बता देना। फर्स्ट ईयर डन हो चुका है, किसी को डाउट? तीन साल का बनाना है। सेकेंड ईयर में आ जाए। सेकेंड ईयर में इसमें तो कुछ भी नहीं जाना, यहाँ आएगा। सबसे पहले हमारा इकतीस बारह को हमारा इंटरेस्ट आएगा, इंटरेस्ट ऑन sinking fund कह सकते हो, इन्वेस्टमेंट। तो मैं सिंपल वर्ड लिख रहा हूँ इंटरेस्ट। इंटरेस्ट कितने आएंगे? पंद्रह हजार, पंद्रह हजार आठ सौ साठ छः जीरो। कुछ बच्चों को हो सकता है कंफ्यूजन, तो मैं यहाँ बता देता हूँ। तीन सत्रह दो सौ पे निकालना है पाँच परसेंट, क्योंकि जो इन्वेस्टमेंट किया है उसी पे तो ब्याज मिलेगा आपको। और फिर से इकतीस को ही सरप्लस से तीन सत्रह दो सौ आठ। अब इन दोनों को ऐड कर लेंगे, नहीं इस दोनों को इन्वेस्टमेंट करना है पहले, तो हम एक एक ग्यारह टू बैलेंस बी डी और दैट इज आ जाएगा three one seven two zero eight. ठीक है, नाउ हम फिर से इन्वेस्टमेंट करेंगे इकतीस बारह ग्यारह को टू बैंक से। कितने का इन्वेस्टमेंट होगा? Three three triple three zero six, नहीं हंड्रेड हंड्रेड में मल्टीपल करेंगे ना, three one seven two zero eight पंद्रह आठ सौ साठ, ये आ जाएगा सौ, वन डबल जीरो। ठीक है, तो ये समझने वाली बात है सर, सौ कैसे आया, इसको मैंने हंड्रेड के मल्टीपल में किया। अब इसका अगर कोई बच्चा पूछता है तो मैं बता दूंगा, ये पंद्रह आठ सौ साठ प्लस में तीन सौ सत्रह दो सौ आठ, इसको हमने हंड्रेड के मल्टीपल में करा, इसको ऐड करके हंड्रेड के पहले मल्टीपल में करा और फिर आगे कहानी गई। ठीक है, अब आगे आ जाते हैं, यहां तक क्लियर है? ठीक है सर, अब टोटलिंग कर लेते हैं। अब इन दोनों का टोटल में फर्क आएगा। चलिए स्टार्टिंग से दूसरा साल पहले इसको लेते हैं। ये तो दस लाख, ये दस लाख और टू बैलेंस सीडी दस लाख, ये आ गया इकतीस बारह ग्यारह। सेम ऐसे यहाँ लिखेंगे to balance balance CD, date होगा इकतीस बारह ग्यारह, ये आ गया six five zero two seven six, six five zero two seven six. कोई दिक्कत यहाँ तक क्लियर है? चलो सर अब इसका भी टोटल करते हैं, लेकिन अब इसका अमाउंट अलग आएगा, ध्यान रखना। ऐसा क्यों सर? क्योंकि मल्टीपल में गया ना। क्या रहा है? आ, मैंने यहाँ थोड़ा गड़बड़ लिख दिया है, यहाँ पे दो सौ होगा। क्या आया? Three hundred, six five three hundred, ठीक है, इकतीस बारह by balance, balance C D six fifty three double zero. अब ये आ गया हमारा एक एक दो हजार बारह, टू बैलेंस बी डी।
ठीक है, और बीडी आ गया six five zero three double zero. और अब इस साल एंड में हम इन्वेस्टमेंट नहीं करेंगे। क्यों नहीं करोगे सर एंड में इन्वेस्टमेंट? क्योंकि इस साल तो हमारा खत्म ही हो रहा है और बेच देंगे। तो फटाफट से अब और थोड़ा सा स्पेस एक साल का बनाना पड़ेगा मुझे, एक साल का स्पेस बनाना पड़ेगा, वो भी सिर्फ एक अकाउंट में। चलो बहुत बन गया स्पेस तो। आ जाइए, ठीक है। अब आपका एक एक बारह में बाय बैलेंस six five zero two seven six ये आ गया, ठीक है। थर्ड ईयर में एक एक बारह खत्म होने वाला है बस, बाय बैलेंस बीडी कितने, दस लाख। क्लियर है यहां तक, कोई दिक्कत? अब हम क्या करेंगे, लास्ट ईयर में फिर से इंटरेस्ट मिलेगा। कब मिलेगा सर? इकतीस बारह को, बाय इंटरेस्ट। सर कितना इंटरेस्ट मिलेगा आपका? इस अमाउंट पे मिलेगा इंटरेस्ट छह पचास तीन सौ पे, तीन दो पाँच एक तीन, ये इंटरेस्ट मिल गया। लेकिन अब हमें इन्वेस्टमेंट तो करना नहीं है, हमने बेच और दिया इकतीस बारह को, हमने बेच दिया इकतीस बारह को, तो बाय बैंक से आप कर दो सोल्ड। कितने का बेचा सर? छह लाख छप्पन हजार। ओके, यहां तो हमें हो गया फायदा छह लाख। पिछले क्वेश्चन में हमें हुआ था नुकसान, यहां पे हो गया हमें फायदा। तो क्या लिखेंगे? To sinking fund, sinking fund, जो फायदा नुकसान होगा वहीं जाएगा। सिंकिंग सही से लिख देते हैं, फंड। कितने रुपए लिखोगे sinking fund में? फायदा बता दो, छप्पन और तीन सौ, फाइव सेवन, ये फायदा पहुंच गया। अब इस फायदे को टू में है तो हम बाय में लिख देंगे इकतीस बारह बारह में टू sinking fund इन्वेस्टमेंट से फायदा पहुंचा फिफ्टी सेवन हंड्रेड। बताइए कोई दिक्कत? यहां तक एकदम क्लियर है। अब जबकि हम दो हज़ार बारह में पहुंच चुके हैं तो हमें बैंक अकाउंट की भी बात कर लेनी चाहिए। ये हमने बना रखा है एक बैंक अकाउंट, पीछे नहीं बनाया जगह की वजह से।
तो सबसे पहले उसने स्टार्टिंग में बोला कि हमारा बैंक का बैलेंस बीडी है। कितना बीडी है हमारा? चार लाख बीस हजार। कब है? इकतीस बारह को ही बोला उसने, बारह में, ठीक है। उसके बाद इकतीस बारह को बारह में हमारे पास इंटरेस्ट का पैसा आया है ना। कितना पैसा आया इकतीस बारह में इंटरेस्ट का पैसा? तो बत्तीस पाँच सौ तेरह रुपए। कितना आया? बत्तीस पाँच सौ तेरह रुपए। और सर इन्वेस्टमेंट बिका, उसका भी पैसा आया कितने? पाँच छह लाख छप्पन हजार, इकतीस बारह बारह को, ठीक है। चलिए आइए आगे देखते हैं और क्या कर सकते हैं। अब लास्ट में एक इन्वेस्टमेंट और निकालना है हमें, दैट इज सरप्लस के नाम से, कितने? तीन सौ सत्रह दो सौ आठ। अब बस टोटल का खेल रह गया है और कुछ नहीं रहा। बताइए क्या है टोटल, इसका टोटल बताओ। नौ लाख ऐसे दस लाख ही अप्रोक्स हो गया। और बाकी इधर किस नाम से मैच कर दोगे? जनरल रिजर्व। डिफरेंस लेके बता दो, nine nine four two seven, ठीक है। ये देखो आपने जो टोटल किया मैंने लिख दिया, एक बार आप, आप भी सही से क्रॉस करके देख लेना। क्रेडिट साइड, अच्छा हाँ टू में निकला है तो बाएं में जाएगा ना, ये गड़बड़ हो गया। इधर तो लॉस आता है, इधर लॉस आता है भाई, लॉस आता है इधर। इकतीस बारह बाय sinking fund इन्वेस्टमेंट कितने? फिफ्टी सेवन। अब टोटल दोबारा करो, कितने? दस लाख टेन डबल जीरो फाइव। ये टोटलिंग भाई सभी बच्चों को बोलूंगा मैं, आप चेक भी कर लीजिएगा, टोटलिंग तो आप कर सकते हैं। फाइव सिक्स, ओहो।
ठीक है, अब ये सारा जीआर में चल जाए, चले जाएगा। ठीक है, अब यहाँ देखोगे कि 10 लाख से थोड़ा एक्स्ट्रा हुआ है, तो थोड़ा बहुत ऊपर नीचे होता है, बहुत ज्यादा फर्क नहीं आता है क्योंकि लाखों में डिजिट है ये। अब सर इसको क्या करें, debenture होल्डर कर दें, कब, 31/12, कितने, 10 लाख, बस ये तो बंद कर दोगे आप, ये 10 लाख 10 लाख बंद हो गया। एक debenture होल्डर अकाउंट भी बना के मैं दिखा ही देता हूं, यहीं बना देते हैं debenture होल्डर अकाउंट। क्या debenture होल्डर को पेमेंट करोगे कि नहीं करोगे, पहले तो ये डिसाइड कर लो। सर पेमेंट तो करना पड़ेगा, हालांकि क्वेश्चन ने बोला नहीं debenture होल्डर बनाओ। ठीक है सर, डेट छोड़ते हैं अभी। debenture होल्डर है तो ये टू में है तो किधर आएगा, बाय कितने परसेंट debenture, ये है debenture होल्डर बाय कितने परसेंट debenture है, टेन परसेंट, कितने का, दस लाख का, और टू साइड से पेमेंट करो बैंक का, कितने का, ये दस लाख और ये दस लाख, दोनों में डेट बता सकता है कोई बच्चा, ये डेट आएगा इकतीस बारह बारह और ये डेट भी आएगा इकतीस बारह बारह, क्योंकि इकतीस बारह को ही पेमेंट होगा। और यही सेम ट्रांजैक्शन घूम फिर के चला जाएगा बैंक में पेमेंट की, इकतीस बारह को बाय debenture होल्डर और पेमेंट is दस लाख। समझे बात आप? कोई और पेमेंट है क्या? और कोई पेमेंट है नहीं। हाँ, बुक में इंटरेस्ट की एक्स्ट्रा एंट्री करी हुई है, तो जो हर साल debenture इंटरेस्ट का पेमेंट हो रहा है उसका पेमेंट का एंट्री एक हो सकता है बाय साइड में, that is interest का, और कितने, दस लाख पे दस परसेंट यानी एक लाख रुपए, that is इकतीस बारह। ठीक है, समझ में आया मैं किस इंटरेस्ट की बात कर रहा हूं जो हम दे रहे हैं। तो इस तरीके से देखा जाए तो हमारा क्या रहता है, ये ग्यारह लाख पांच सौ तेरह, एक जीरो बीच में, ग्यारह लाख आठ हजार पांच सौ तेरह, और यहां बच जाएगा बाय बैलेंस आठ हजार पांच सौ तेरह। आंसर में थोड़ा बहुत फर्क चलेगा पांच से सौ रुपए तक का, क्योंकि पॉइंट में रिफ्लेक्शन होता है। हमारे से जो क्वेश्चंस पूछा गया था वो इतना ही पूछा गया था, इससे ज्यादा कुछ नहीं पूछा गया था। लेकिन आप बुक के सॉल्यूशन में देखोगे तो एक इंटरेस्ट ऑन एसएफआई यानी इंटरेस्ट ऑन इन्वेस्टमेंट और इंटरेस्ट ऑन debenture का एक अकाउंट और एक्स्ट्रा ड्रॉ करा होगा, तो वो भी सीख लेते हैं। चलो कैसे बनाओगे सर इसको, इसमें कुछ नहीं करना आपको ज्यादा।
मैं एक रफली आइडिया दे देता हूं क्योंकि क्वेश्चन में पूछा नहीं, लेकिन हमें एग्जामिनर पूछ सकता है, इसलिए मुझे बताना पड़ेगा। चलिए मैं ज़्यादा फॉर्मेलिटीज ना करते हुए बस मैं अकाउंट बना के और ये फटाफट इंटरेस्ट की पेमेंट कर देता हूँ। तो ये वाला है हमारा इंटरेस्ट ऑन debenture और ये है interest on sinking fund investment, ठीक है ना। एक हम ब्याज देंगे और एक sinking fund इन्वेस्टमेंट। जब ब्याज देते हैं हम तो हमारा क्या एंट्री होता है, इंटरेस्ट टू बैंक करते हैं, इंटरेस्ट टू बैंक करते हैं। तो interest on debenture to bank, तो आप सोचो कैसे एंट्री होता है, interest on debenture to bank, ये एंट्री करते हैं। उसके बाद अगली एंट्री होती है statement profit and loss to interest on debenture. तो सबसे पहले इंटरेस्ट ऑन debenture में जाएंगे और क्या लिखेंगे, टू बैंक लिखेंगे, टू बैंक। ये एंट्री बहुत बच्चे ना कंफ्यूज हो जाते हैं, तो ऐसे जनरल एंट्री करके देख लो। पहले साल का एक लाख का पेमेंट होगा। अब फिर अगले बार में क्या जाएंगे, इंटरेस्ट ऑन debenture में by statement profit and loss एक लाख रुपए। यहाँ लाइन नहीं खींचा हमने, हाँ वो बैंक क्योंकि हम 2012 में बना रहे हैं, उससे पहले गया होगा तो कर चुके होंगे एड ऑन। हाँ अगर पूरे तीन साल का बनाते तो ऐड कर करके दिखाते हैं। पहला साल डन हो गया एक लाख, तीन सालों तक यही चलेगा, फिर से दूसरे साल में भी डेट आ जाएगा बस आपका टू बैंक और बाय स्टेटमेंट। तीसरे साल भी यही रहेगा टू बैंक और by statement profit and loss एक लाख। सर ये वाला साल कौन सा होगा, सारी एंट्री साल के एंड में होगा। ये होगा हमारा इकतीस बारह दस, इकतीस बारह दस और ये इकतीस बारह ग्यारह, ये इकतीस बारह ग्यारह और ये इकतीस बारह बारह और ये इकतीस बारह बारह। ये तो हो गया हमारा इंटरेस्ट ऑन debenture. चलो अब जब हमें इंटरेस्ट मिलेगा इन्वेस्टमेंट पे तो क्या एंट्री करेंगे, हमारे बैंक में पैसा आएगा और किससे आएगा, sinking fund interest.
Interest on SFI sinking fund investment, ठीक है। फिर उसके बाद क्या करेंगे हम, interest on SFI to statement profit and loss, यही करने वाले हैं हम नॉर्मली, सेम ऐसे हो जाएगा। बैंक में अब sinking fund में जाएंगे और लिखेंगे बाय बाय बैंक, और कितने रुपए सर, अब पहले साल का जो ब्याज था अब आपको यहां से चेक करना होगा, that is कितना मिला था, पंद्रह आठ सौ साठ, अब ये वाला आएगा पंद्रह आठ सौ साठ, ठीक है। और यहां से बैंक से पेमेंट कर दो, सॉरी बैंक तो आ गया, यहां कर दो क्या, statement profit and statement profit and loss की जगह पे ना आप sinking fund लिखो यहाँ, हाँ क्योंकि ये sinking fund में गया ना, तो यहाँ पे स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस में नहीं भेजा हमने, sinking fund में भेजा। आप देखोगे तो इंटरेस्ट देखो हम कहाँ लेके जा रहे हैं, कौन से अकाउंट में, sinking fund में। तो आप यहाँ से एंट्री अगर उठाते हो तो सर हम sinking fund में बाय लिख रहे हैं तो इंटरेस्ट में टू साइड में लिखेंगे और नाम इसका यूज हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाएगा sinking fund में पंद्रह हजार आठ सौ साठ, पहले साल का ये एंट्री हो गया पंद्रह हजार आठ सौ साठ, पंद्रह हजार आठ सौ साठ, दोनों साइड बराबर चलेगा। फिर से बाय बैंक होगा। अब दूसरे साल में क्या था, तैंतीस हजार बत्तीस था, बत्तीस पांच सौ तेरह। अब यहाँ पे भी देख सकते हो बत्तीस पांच सौ तेरह इंटरेस्ट आ चुका है और टू sinking fund बत्तीस पांच सौ तेरह। क्या तीसरे साल भी होगा? तीसरे साल तो हमें ब्याज मिला ही नहीं, हमने तो इन्वेस्टमेंट ही बेच दिया तीसरे साल में। एक मिनट, तीसरे साल तो ब्याज तो मिलेगा, मिलेगा ना ब्याज तो, लास्ट में बेचा उसका ब्याज तो मिलना चाहिए था, तो हमने ब्याज लिया या नहीं लिया? बत्तीस नहीं, तीसरे साल नहीं, एक मिनट, हमसे थोड़ी सी मिस्टेक हो रही है सोचने में। पहले साल ब्याज नहीं मिलेगा, तो जो हम यहाँ पे लिख रहे हैं ना ये तो ठीक है इकतीस बारह, लेकिन यहाँ पे जो डेट आएगा वो इकतीस बारह कब आएगा, ग्यारह से स्टार्ट होगा वो, क्योंकि दो हजार दस के अंदर तो इन्वेस्टमेंट ही करोगे लास्ट में, तो ब्याज तो उस टाइम पे मिल नहीं सकता। हाँ देना तो पड़ेगा क्योंकि शुरू से debenture है, देने वाला यही रहेगा, ठीक है। और ये आएगा हमारा इकतीस बारह दो हजार बारह, इकतीस बारह दो हजार बारह। अब इन सभी का, ये वाले दो एक्स्ट्रा अकाउंट कर रखे थे जो मैंने कर दिए, इन सभी का जर्नल एंट्री करना है। जर्नल एंट्री जो हमने पहली क्लास में सीखा था वही करेंगे। सबसे पहले debenture इशू, फिर इंटरेस्ट ड्यू, फिर इंटरेस्ट पेमेंट और इंटरेस्ट ट्रांसफर जो करते हो पहले साल हो गया डन। और डीआरआर भी हम हर साल बना रहे हैं तो फिर डीआरआर भी बनाओगे और इन्वेस्टमेंट भी करोगे, ठीक है। यानी पहले साल की अगर मैं जर्नल एंट्री बनाऊं तो पहले साल में जर्नल एंट्री बनेगा एक debenture इशू, एक इंटरेस्ट, एक sinking fund कह लो, आप बनाओगे डीआरआर, एक sinking fund investment कह लो, इसको कहते हैं डीआरआई। पहले साल ये होगा, दूसरे साल अब debenture इशू नहीं होगा, सिर्फ इंटरेस्ट और sinking fund और sinking fund investment और interest on sinking fund investment, क्योंकि इस साल से हमें ब्याज मिलना चालू हो जाएगा। और तीसरे साल में क्या होगा सर, debenture रिडीम, फिर से इंटरेस्ट तो देना ही देना है, sinking fund investment होगा, इन्वेस्टमेंट नहीं होगा, इन्वेस्टमेंट नहीं होगा, sinking fund बनेगा और इंटरेस्ट मिलेगा आपको sinking fund investment पे, और बैंक से इन्वेस्टमेंट को सोल्ड करोगे। तो बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप आप इसको करोगे, कोई दिक्कत नहीं आएगी, लेकिन ध्यान से करना है। इसके अंदर हमने एक तरीके से देखो दो क्लासेस लग गई है, और देखोगे तो मुश्किल समझ में आ रहा है तो मुश्किल तो है नहीं, लेकिन हाँ लेंदी कह सकते हो कि काफी सारे अकाउंट बनाना है, इधर उधर एंट्री ट्रांसफर करना है, इसलिए ये थोड़ा सा क्या हो जाता है हमारे लिए लेंदी हो जाता है। आ, ये इंटरेस्ट रेट तो इन्फ्लेशन से भी कम है। हाँ, इन, वो, वो हमें एग्जाम में नहीं डिस्कस करना कि इन्फ्लेशन से कम है या इंटरेस्ट रेट बहुत कम दिया जा रहा है। आपने क्वेश्चन समझ में आया और पूरा करके पूरे नंबर लेने हैं बस आपको। चलिए अगले क्वेश्चंस पे अगर हम चलें तो इसको भी मुझे ही कराना पड़ेगा क्योंकि इसमें बॉन्ड वगैरह आ गया। बेसिकली ये पता है क्या है ये सब, ये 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 सभी आपके, ये देखो क्या कहता है, debenture redemption reserve investment, इन्होंने पहले से ही इन इन जगहों पे इन्वेस्टमेंट करा हुआ है। ये हो गया सारा का सारा डीआरआई। आपको अलग अलग अकाउंट बनाने पड़ेंगे क्योंकि अलग अलग बॉन्ड में लगाए। होता क्या है कि हम पहले जो क्वेश्चंस किया एक ही जगह डाल दिया, बात खत्म। अब हम थोड़ी चला के दिखा रहे हैं, उसको डाइवर्सिफाई कर रहे हैं, उसको हम अलग अलग शेयर्स में अलग अलग जगह। तो पहले उसको छह परसेंट ब्याज मिला, फिर पांच मिला, फिर आठ में ढूंढ के लगाया, फिर ये, तो ये अलग अलग अकाउंट बनेगा। और पहले से आठ परसेंट मोर्टगेज debenture स्टॉक, यानी पहले से ही आपके पास debenture पड़ा हुआ है। देखो क्या कहता है, तीस जून को फॉलोइंग बैलेंस है, इसका मतलब सर ये सारा पहले इशू वगैरह बहुत पहले हो चुका है, ये बैलेंस है यानी एक साल का ही बनेगा। और पहले से ही हमारे पास debenture Redemption यानी सर डी आर आर या फिर sinking fund हमारे पास बैलेंस है, और ये debenture का बैलेंस है और ये इन्वेस्टमेंट का बैलेंस है। On the same day investment sold, इस दिन बेच दिया, क्या क्या बेच दिया, electricity bond at par, at par ही बेच दिया इसको, मतलब जितने का था। फाइव परसेंट लोन फाइव परसेंट वाला जो ये वाटर बोर्ड लोन है वो नाइन्टी वन रुपीज का बेच दिया, यानी नौ परसेंट के डिस्काउंट पे बेच दिया। आठ परसेंट वाला एक सौ नौ पे बेच दिया, यानी नौ परसेंट प्रीमियम पे बेच दिया। सात परसेंट वाला एक सौ तीन पे बेच दिया, यानी तीन परसेंट का प्रीमियम, बस तीन परसेंट एड ऑन कर दोगे। एक जुलाई को debenture redeem at premium five percent पे रिडीम करना है। Write up the account concern other than cash account, मतलब कैश नहीं बनाना। Bring down the balance any, अगर कोई है, after above transaction the complete the starting balance क्या करना है, तो आपको मात्र एक साल का बनाना है। Sinking fund अकाउंट बना लो और Sinking fund इन्वेस्टमेंट बना लो, सिर्फ उसमें इन्वेस्टमेंट नहीं करना, बेच के और उसको बराबर करना है। तो एक बार इसको ट्राई करना, ये होमवर्क में है, आप सभी के पास किताब है, आप थोड़ा बहुत अपना माइंड लगाओगे फिर इस क्वेश्चन को मैं बोर्ड पे करके दिखाऊंगा, ठीक है। लेकिन हाँ, जो बच्चे फर्स्ट टाइम देख रहे हो इस वीडियो को या पहली टाइम कर रहे हो, मैं उन सभी बच्चों को बोलना चाहूंगा कि पहले पहली क्लास देखना पेशेंसफुली और रिकॉर्ड करना, फिर आप उसको बिना देखे उस सवाल को सॉल्व करना, फिर दूसरी क्लास और फिर उसके अकॉर्डिंग करना है आपको। सर ऐप का अपडेशन आज रात तक आ जाए, कल सुबह तक आ जाए, कल मैक्सिमम आज से कल के बीच में कभी भी आ जाएगा। उसके बाद आपके सारे क्वेश्चंस भी अरेंज हो जाएंगे। सर ये इंश्योरेंस पॉलिसी का है, ये एक बार ये भी देखिएगा होमवर्क में। इंश्योरेंस पॉलिसी का कोई मतलब नहीं बनता वैसे तो, आप इसको देखिएगा। बाकी ये तो हमने कर ही लिए हैं। कन्वर्जन वाले कुछ क्वेश्चंस मैंने आपके ऊपर छोड़े थे, याद हो तो। अब अब रुक जाइए, रुक जाइए, रुक जाइए, ये भी क्वेश्चन होमवर्क में दिया जाए, रुक जाओ भाई। होमवर्क कुछ नहीं है इस क्वेश्चन में। कहता है अबव जो भी था हमारा eight percent preference share and ten percent debenture both at a premium पे रिडीम होने जा रहा है। The company cancel on debenture investment. आपको देखो यहाँ पे ये इन्वेस्टमेंट कर रखा है इसने, debenture ऑन debenture इन्वेस्टमेंट, इसको कैंसिल करेगा तो बीस हजार का सामान अठारह हजार में कैंसिल करेगा तो दो हजार का प्रॉफिट ऑन कैंसिलेशन हो जाएगा। The company offer debenture holder option to, आपको बोला गया कि भैया तू कन्वर्ट करवा ले 96 परसेंट, नाइन्टी सिक्स रुपए ईच में debenture में। 60% debenture होल्डर बोलता है ठीक है भैया मैं कन्वर्जन करवा रहा हूं, रिमेनिंग बोलता है कि भैया मुझे कैश दे दे। तो 60% के लिए डीआरआर का कोई मतलब नहीं बनता, रिमेनिंग के लिए सारा कैश वाले के लिए काम करना पड़ेगा, डीआरआर डीआरआई।
The company issue equity share ten rupees each at a premium one for the purpose of redemption of debenture. अब debenture ऑफ रिडम्पशन वाला पार्ट आ गया, शेयर इशू कर दोगे। The all payment were made preference share holder except the holding six could not trace. याद आया होगा प्रेफरेंस शेयर में कुछ शेयर होल्डर नहीं मिलते थे, उसका पेमेंट नहीं करते थे, तो बैंक में माइनस हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे सीआरआर के बारे में सोचना होगा सर। आप देखो यहाँ पे आपके प्रेफरेंस शेयर, प्रेफरेंस शेयर कहाँ है, प्रेफरेंस शेयर ये रहा, कितने का है, दो लाख का है। अब दो लाख में से आपने कितने के इक्विटी शेयर इशू कर दिए हैं सर, अस्सी हजार के। तो आपको सीआरआर कितने बनाने पड़ेंगे सर, एक लाख बीस हजार का। सीआरआर के लिए आपके पास सरप्लस भी है, सीआरआर के लिए आपके पास जनरल रिजर्व भी है, सीआरआर के आपके नहीं सिक्योरिटी प्रीमियम तो यूज नहीं करेंगे, है ना। और पहले से ही debenture Redemption रिजर्व दे रखा है तो आपको बनाने की जरूरत नहीं है। पहले से इन्वेस्टमेंट, इन्वेस्टमेंट नहीं है, आप बस इन्वेस्टमेंट कर दोगे। तो ये होमवर्क में है, स्टेप बाय स्टेप करोगे, पास नेसेसरी जर्नल एंट्री और बैलेंस शीट। अगली क्लास में बैलेंस शीट की ही स्टार्ट करूंगा, जिसमें मैं फाइनल अकाउंट की बैलेंस शीट कराऊंगा। सर ये क्वेश्चन भी आपका होमवर्क रहेगा, सेम टाइप ऑफ क्वेश्चन है ये, ये क्वेश्चन भी आपका होमवर्क रहेगा, ये भी होमवर्क रहेगा। देखो जो समझ में नहीं आएगा मैं सिर्फ वो डाउट सॉल्व करूंगा, कुछ क्वेश्चंस मैं होमवर्क में दे रहा हूं आपको। आ, बैलेंस शीट प्रिपरेशन अभी नहीं करेंगे, पहले बैलेंस शीट सीख लें बस। तो इस चैप्टर को हम करते हैं सर खत्म। जो भी थोड़े बहुत डाउट रहेंगे वो आप भेजोगे, उसको सॉल्व करेंगे। और बाकी कैंसिलेशन वाला इसके अंदर जितने टॉपिक्स थे सारे कवर हो चुके हैं, आपको प्रैक्टिस करना है और सिंसियरली आपको भी थोड़ा एफर्ट लगाना पड़ेगा। और मैं कुछ टॉपिक्स को बोल रहा हूं खुद करो, पढ़ के करो, ताकि एग्जाम में उसमें से अगर एमसीक्यू आ गया क्वेश्चन या शॉर्ट क्वेश्चंस आ गए तो आप अटेम्प्ट कर पाओ, इस बात का ध्यान रखना। सर ईआर वाले बच्चों का लिए आपने बोला था कि debenture का चैप्टर बाद में, हाँ देखो अभी मैं तो लाइव में हूँ, वैसे अगर आप कोई बच्चा बिल्कुल भी शुरू से नहीं पढ़ रहा, अभी पढ़ना चालू करेगा, तो मैंने बोला आप debenture बाद में करना, पहले शेयर्स कर लो। बाकी जो बच्चे शुरू से कर रहे हैं शुरू से ही करेंगे। अगला चैप्टर हमारा होगा that is final account. Final account के बाद हम करेंगे cash flow statement. Cash flow statement के बाद हम करेंगे, या फाइनल अकाउंट के बाद सीधा हम करेंगे पहले रिकंस्ट्रक्शन, फिर कैश फ्लो स्टेटमेंट, और फिर हम करेंगे आपका एमेलगमेशन। कुछ चैप्टर आपको सेल्फ करने हैं, that is आपका वैल्यूएशन ऑफ गुडविल, बहुत सिंपल सा है। वैल्यूएशन ऑफ शेयर्स बहुत सिंपल सा है। वैल्यूएशन ऑफ गुडविल वही ट्वेल्थ क्लास वाला है, आपका सुपर प्रॉफिट मेथड, आपका capitalisation method, average profit method, तो आपको जल्दी याद हो जाएगा। और उसकी वीडियो ऑलरेडी बना रखी है, क्वेश्चंस की करे हुए हैं।
ठीक है ना। तो इस एक दो यूनिट का आपको खुद ख्याल रखना है, बाकी मैं तो करवा ही रहा हूँ।